हाय हेलो नमस्कार, मैं हूं अजय कुमार एके आपका Ajju bhai and welcome to the third episode of Ajju k updates, जहां पर हम करते हैं फिल्मों के अपडेट्स की बात एक साथ। जहां पर सबसे पहली खबर आ रही है सनकी को लेकर, यानी Salaar और dunki को लेकर। Salaar ने dunki को कमाई के मामले में पीछे छोड़ दिया है, मतलब चार दिन की Salaar की कमाई हो चुकी है चार सौ दो करोड़ और dunki की पांच दिन की कमाई है दो सौ ग्यारह पॉइंट तेरह करोड़। दोनों मूवीज की स्टोरी बहुत अच्छी है, लेकिन कहीं ना कहीं Salaar का वे ऑफ प्रेजेंटेशन थोड़ा सा स्लो हो जाता है, वहीं पर dunki का थोड़ा सा वीकर हो जाता है कंपेयर टू राजू सर की पुरानी फिल्में। बट मानना पड़ेगा Salaar ने एक दिन बाद रिलीज होकर भी dunki से बाजी मार ली। बट बट इसका मतलब ये नहीं है कि एसआरके का स्टारडम यहाँ पर कम पड़ता है। हो ना हो dunki ने ये तो साबित कर ही दिया है कि एसआरके की इस साल की तीसरी highest gross and hit movie है। एंड कहीं ना कहीं इस बात को तो हम झुटला नहीं सकते कि Salaar ने dunki के सारे शो खा डाले, इसलिए इतना ज्यादा कमाई, क्योंकि dunki के बहुत सारे शोज पीवीआर, आइनॉक्स एंड मुंबई के मराठा मंदिर से dunki को हटा दिया था, जहां पर एसआरके की डीडीएलजे अब भी चलती है। तो इसको तुम क्या बोलोगे? बाय the way अब बात करते हैं Salaar पार्ट टू यानी शौर्यांग पर्वम की, जिसमें पता चल रहा है कि Salaar पार्ट वन की शूटिंग करते टाइम ही thirty percent of part two shooting complete हो चुकी है। एंड प्रभास ने इंटरव्यू में साफ साफ बता दिया है कि Salaar part two will be ever bigger than part one in terms of action, thrill, story and also hype. वैसे एग्जैक्टली Salaar पार्ट टू की स्टोरी क्या हो सकती है उसका प्रेडिक्शन हमने इस वीडियो में किया है। आई बटन पर लिंक है, जाओ क्लिक करो, देखो ये वीडियो पूरा देखने के बाद। अब बात करते हैं रिसेंटली आए हुए ट्रेलर्स की। Merry Christmas, the legend of Hanuman animated series जो सीजन थ्री का आने वाला है, एंड मैं अटल हूँ पंकज त्रिपाठी की most awaited film Merry Christmas में नजर आएंगे Vijay Sethupathi and Katrina Kaif first time. And trailer में मैं देखकर शॉक हो गया दोनों का। इस मूवी को डायरेक्ट करने वाले हैं Badlapur and Andhadhun fame director Shriram Raghavan. And mind it, ये मूवी भी अगर उस तरीके की स्टोरी के साथ निकली तो ये जबरदस्त थ्रिलर ड्रामा निकलकर सामने आएगी। वहीं the legend of Hanuman एक एनिमेटेड सीरीज है जिसका सीजन वन एंड टू मैंने देख लिया है कब का। टोटल एंगेजिंग बोल सकते हो कि आदि पुरुष से भी अच्छी है and eagerly waiting for season three. Hope करता हूं कि थोड़े से एनिमेशन इसमें और भी अच्छे निकलकर सामने आएंगे। Merry Christmas and legend of Hanuman ये दोनों फिल्में एक ही दिन रिलीज हो रही है बारह जनवरी को, लेकिन ये थिएटर में रिलीज हो रही है मेरी क्रिसमस एंड ये रिलीज हो रही है Disney plus Hotstar. Next film है पंकज त्रिपाठी जी की मोस्ट अवेटेड फिल्म मैं अटल हूँ, जो कि एक बायोपिक रहेगी अटल बिहारी वाजपेयी जी की, जिसमें उन्होंने जो बिहारी एक्सेंट पकड़ा है, जिस तरीके से बात करते थे अटल बिहारी वाजपेयी जी, वो देखकर ट्रेलर में बहुत मजा आ रहा है। वैसे पंकज त्रिपाठी जी भी बिहार से ही बिलोंग करते हैं, तो वो और ज्यादा अच्छे से प्ले करेंगे उस रोल को, तो वो ज्यादा देखकर खुशी होगी। इस मूवी का डेफिनेटली मैं वेट कर रहा हूँ, उन्नीस जनवरी को रिलीज होगी। नेक्स्ट अपडेट आ रहा है एनिमल मूवी से लेकर। एनिमल में जो डॉल्बी वाला बोला और माझा डीजे लाई जो थे ना, मतलब हमारे उपेंद्र लिमये जी, जिन्होंने अपने छोटे से केमियो से पूरे स्क्रीन प्ले में आग लगा दी। तो संदीप रेड्डी वांगा ने डिसाइड किया है कि उनका animal park में भी सेम रोल रहेगा। तो माइंड it, जब लोगों को पता नहीं था कि उनका रोल होने वाला है तो उनके स्क्रीन पर आते ही सीटिया तालिया से गड़गड़ाहट हो गई थी। तो अब तो लोगों को पता होने वाला है कि वो कब आने वाले है स्क्रीन पर, तो तब देखो थिएटर कितना बड़ा ब्लास्ट होता है। उसी के साथ साथ संदीप रेड्डी वांगा ने यह भी कह दिया है कि नेटफ्लिक्स वर्जन वो अभी एडिट कर रहे हैं एनिमल मूवी का, जो साढ़े तीन घंटे का होगा, मतलब आठ से नौ मिनट का जो फुटेज कट किए गए थे वो भी अटैच करके वो लोग रिलीज कर देंगे। एनिमल मूवी में जो हमने पोस्ट क्रेडिट देखा था जहां पर अजीज दिखाया जाता है, animal park की घोषणा की जाती है, वो सीन वहां पर होने ही नहीं वाला था। मतलब संदीप रेड्डी वांगा जो फादर सन का लास्ट में इमोशन दिखाए थे वहां पर ही एंड करने वाले थे मूवी को, लेकिन पोस्ट क्रेडिट सीन रखने की आइडिया रणबीर कपूर की थी एंड वो वर्क भी करती है। संदीप रेड्डी वांगा ने यह भी बोल दिया है कि animal park के बाद एनिमल थ्री भी आएगी, जिसमें रणबीर कपूर का सिक्सटीज का लुक भी रहेगा, जो उन्होंने पहले ही रिवील करके रख दिया है कुछ इस तरीके से। animal park की शूटिंग करने से पहले संदीप रेड्डी वांगा स्पिरिट मूवी की शूटिंग करने वाले हैं Salaar प्रभास के साथ। उसके बाद वो animal park की शूटिंग करेंगे। जिस तरीके से एनिमल को प्रोड्यूस किया था टी सीरीज ने यानी भूषण कुमार ने, तो अभी एनिमल के बाद जितनी भी फिल्में बनाएंगे संदीप रेड्डी वांगा तो उसको भी प्रोड्यूस करेंगे टी सीरीज, मतलब दबा के पैसा छापने का प्लान है। नेक्स्ट अपडेट आ रही है मोस्ट अवेटेड Singham 3 को लेकर, जहां पर Singham 3 में नजर आने वाला है सिंघम का बेटा। रोहित शेट्टी ने कंफर्म कर दिया है कि यहाँ पर अवनी एंड सिंघम का बेटा भी दिखाने वाले हैं सिंघम अगेन में। कहीं वो टाइगर श्रॉफ तो नहीं, इंस्पेक्टर सत्या? नहीं नहीं, वो तो छोटा रहेगा ना, वो कितना बड़ा है छोटा। नेक्स्ट अपडेट है pushpa 2 को लेकर, जहां पर पुष्पा तिरुपति के जंगलों में जाकर छुपा हुआ है। ये अपडेट नहीं है, I am sorry. मतलब pushpa 2 में भी पुष्पा 1 की तरह आइटम सॉन्ग होने वाला है। जिस तरीके से ऊ आंटे मावा करके समंथा ने कहर मचाया था, पार्ट 2 के आइटम सॉन्ग में समंथा नहीं रहेगी, श्री लीला रहेगी, जो अमेरिकन एक्ट्रेस है, तेलुगु एंड कन्नड़ा फिल्म में काम कर चुकी है। pushpa 2 के बाद अल्लू अर्जुन की नेक्स्ट फिल्म रहेगी एटली कुमार के साथ, जिसका नाम अभी तक फाइनल नहीं है, लेकिन शूटिंग मोस्ट प्रोबेबली 2024 के एंड तक शुरू हो जाएगी। आईएमडीबी के हिसाब से fighter became most anticipated movie of 2024। वैसे fighter से याद आया, कंगना रनौत की फ्लॉप तेजस मूवी भी अभी ओटीटी पर आने वाली है फिफ्थ ऑफ जनवरी 2024 को जी फाइव पर। अक्षय कुमार एंड टाइगर श्रॉफ की अपकमिंग मूवी बड़े मियां छोटे मियां का टीजर रिलीज होने वाला है 26 जनवरी को, लेकिन उससे पहले इसकी टीजर अनाउंसमेंट डेट आ सकती है। इस फिल्म के लिए मैं एक्साइटेड इसलिए हूँ क्योंकि अली अब्बास जाफर इसको डायरेक्ट करने वाले हैं एंड पृथ्वीराज सुकुमारन का भी इसमें रोल है, मे बी वो विलन हो सकते हैं। एंड पृथ्वीराज सुकुमारन ने खुद कहा इंटरव्यू में, एक्शन थ्रिलर होने के साथ साथ इस फिल्म में ह्यूमर बहुत ज्यादा है एंड बहुत ही बड़े स्केल में फिल्म शूट हुई है। सही खबरों के साथ साथ फिल्मी मार्केट में बहुत सारे रूमर्स भी फैलते हैं, जहां पर बताया जा रहा है कि pv सिंधु की बायोपिक बनने वाली है एंड दीपिका पादुकोण pv सिंधु का रोल प्ले करने वाली है। एंड कहा यह भी जा रहा है कि अक्षय कुमार प्ले करेंगे pv सिंधु के कोच पुलेला गोपीचंद का रोल। ये खबर कितनी सही है मेरे को नहीं मालूम, बट अगर ऐसा होता है भी तो ठीक है, देख लेंगे। जूनियर एनटीआर की अपकमिंग मूवी देवारा का फर्स्ट लुक रिलीज हो सकता है एट्थ ऑफ जनवरी 2024 को, अगर वीएफएक्स वर्क डन होता है तो, जिसमें उनके साथ नजर आने वाले हैं as a villain Saif Ali Khan and heroine रहेगी भूमि पेडनेकर, नहीं नहीं जाह्नवी कपूर। विक्रांत मैसी की जो ट्वेल्थ फेल आई थी, जो सुपरहिट साबित हो चुकी है, वो अब रिलीज होने वाली है ओटीटी पर 29 दिसंबर 2023 को डिज्नी प्लस हॉटस्टार पर। नेक्स्ट अपडेट आ रही है एक मूवी की जिसका नाम है godra chapter 1, जो रियल इंसिडेंट पर बेस्ड है। गुजरात के साबरमती एक्सप्रेस में आग लग गई थी 2002 की बात है, वो एक्सीडेंटली लगाई गई थी या फिर कुछ कॉन्स्पिरेंसी थी, उसके ऊपर बेस्ड होने वाली है, like the railway man, Bhopal gas tragedy. तो जाते जाते आपके लिए एक बोनस अपडेट, जहां पर सामने आ रहा है कि krrish 4 की स्क्रिप्ट पूरी हो चुकी है एंड राकेश रोशन ने बयान दिया है कि krrish 4 की स्क्रिप्ट इतनी ज्यादा मैजिकल एंड एंगेजिंग है कि सिर्फ 15 मिनट में आपका अटेंशन ग्रैब कर सकती है। वो तो होगा ही ना भाई, क्योंकि 10 साल से राकेश रोशन सर इस पर काम कर रहे हैं, ये तो सीधा सीधा अवतार वाली बात हो गई, तो उन पर आंख बंद करके ट्रस्ट करके चल सकते हैं। तो तुम लोग कमेंट में जरूर बताना इनमें से कौन सी मूवी के लिए ज्यादा एक्साइटेड हो और कौन सी अपडेट सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग लगी तुम लोग को। एंड 2023 में जितनी भी फिल्में रिलीज हुई है उनमें से कौन सी पैसा वसूल मूवी आपने थिएटर में देखी, कमेंट में जरूर बताना। एंड प्लीज यार वीडियो पसंद आते तो प्लीज सब्सक्राइब करना। मिलता है अगली वीडियो में, मैं हूं अजय कुमार, बाय।